Hello everyone, welcome back to channel. तो कैसे हैं आप लोग? आशा है बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज की नई क्लास शुरू करते हैं और आज हम बात करेंगे कत्यूरी वंश से संबंधित प्रश्न उत्तरों के बारे में। ukpsc के कंप्लीट नोट्स मैं आपको इस सीरीज़ में पढ़ाऊंगा। यदि आप इस पीडीएफ को लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स और फर्स्ट कमेंट में आपको WhatsApp GROUP LINK- मिल जाएगा, तब आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। आपके लिए पहला एमसीक्यूज है, कत्यूरी वंश की नई राजधानी बैजनाथ किस कत्यूरी शासक के दौरान स्थापित हुई थी? तो आपके पास ऑप्शन ए है नरसिंह देव, ऑप्शन बी है भूदेव और ऑप्शन सी है ब्रह्मदेव तथा ऑप्शन डी है इष्टगणदेव। इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा option number A Narsingh Dev. Katyuri wansh की नई राजधानी बैजनाथ नरसिंह देव कत्यूरी शासक के दौरान स्थापित हुई थी। अब नरसिंह देव kartikeypur का एक परम प्रतापी कत्यूरी नरेश था और नरसिंह देव का संबंध कत्यूरी वंश से चौथे परिवार से। बाकी kartikeypur यानी वर्तमान का जोशीमठ से राजधानी को मानस भूमि में यानी कत्यूरी घाटी में लाने वाले राजा का नाम नरसिंह देव ही था। और हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, कत्यूरी कालीन बागेश्वर शिलालेख किस कत्यूरी राजा ने बनवाया था? तो इसमें ऑप्शन ए है त्रिभुवन राजदेव, ऑप्शन बी है भूदेव, ऑप्शन सी है बसंत देव और ऑप्शन डी है इच्छत देव। तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी भूदेव। कत्यूरी कालीन बागेश्वर शिलालेख भूदेव जो कि कत्यूरी राजा था उसने बनवाया था। अब यह शिलालेख लगभग लुप्त हो चुका है, जिसमें कि बागेश्वर का नाम दिया था बाणेश्वरम। बाणेश्वरम आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। और kartikeypur नरेश भूदेव के अतिरिक्त इस शिलालेख पर जो कि मसन्नत देव, खरपर देव, कल्याण राजदेव, त्रिभुवन राजदेव और इष्टगण देव तथा ललित सूरदेव के नाम भी उत्कीर्ण थे। अगला एमसीक्यू है, कत्यूरी राजवंश की प्रारंभिक राजधानी कहाँ थी? ऑप्शन ए है kartikeypur यानी Joshimath, option B Baijnath, option C Brahmapur, option D Kalyanpur. तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए kartikeypur यानी वर्तमान का जोशीमठ। कत्यूरी राजवंश की जो प्रारंभिक राजधानी थी वो थी जोशीमठ में और जो कि जल्द ही kartikeypur में स्थानांतरित कर दी गई। कत्यूरी राजा भी शक वंशावली के माने जाते हैं, जैसे कि आप कह सकते हैं कि राजा शालिवाहन को भी शक वंश से माना जाता है, इसीलिए कत्यूरी राजा भी शक वंशावली के माने जाते हैं। और हम चलते हैं अगले एमसीक्यू की ओर।
अगला एमसीक्यू है, कत्यूरी राजवंश यानी kartikeypur के संस्थापक कौन थे? तो kartikeypur राजवंश के जो संस्थापक थे वो थे आपका ऑप्शन नंबर ए बसंत देव। आपका सही आंसर आ जाएगा, बसंत देव को कत्यूरी राजवंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। अब अगला एमसीक्यू है, कत्यूरी वंश का संस्थापक बसंत देव किसका सामंत था? तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए राजा यशोवर्मन का। कत्यूरी वंश का जो संस्थापक था वो था बसंत देव और ये राजा यशोवर्मन का सामंत था। अगला एमसीक्यू है, किस राजा ने समस्त उत्तराखंड को एक सूत्र में बांधने का प्रयास किया था? तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी इष्टगणदेव। इष्टगणदेव राजा ने समस्त उत्तराखंड को एक सूत्र में बांधने की एक बांधने का प्रयास किया था। अब अगला क्वेश्चन है, कत्यूरी कालीन शिलालेख किस स्थान से प्राप्त हुआ है? तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है आपका option number B Bageshwar. Bageshwar से कत्यूरी कालीन शिलालेख प्राप्त हुए हैं। और अब कत्यूरी राजाओं के बारे में अधिकांश जो हमें विवरण मिलता है वो शिलालेखों में ही पाए गए हैं। और शिलालेख जैसे जागेश्वर, बैजनाथ, बागेश्वर, बद्रीनाथ और पांडुकेश्वर के मंदिर में पाए गए हैं। इनमें से पांच आपके हैं ताम्रपत्र और ताम्रपत्र और बाकी एक है आपका इसमें अभिलेख। अब इसमें आपका जो अगला एमसीक्यू है वो है बसंत देव के बाद किस कत्यूरी राजवंश ने सत्ता स्थापित की? तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी खरपरदेव वंश। खरपरदेव वंश के बारे में आपको पहले ही बता रखा है, बाकी इसके बारे में कुछ ज़्यादा इम्पोर्टेंट तो है नहीं। और यदि अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी BNT उत्तराखंड नाम से एक और चैनल है जिसमें कि आपको अलग से उत्तराखंड टॉपिक वाइज आपको लेसन मिलेंगे और टॉपिक मिलेंगे, तो आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए हम अगले एमसीक्यू की ओर चलते हैं। अब इसमें अगला जो क्वेश्चन है वो है जोशीमठ का नरसिंह मंदिर किस कत्यूरी राजा द्वारा बनाया गया था? तो ऑप्शन ए है Narsingh Dev, option B Basant Dev, option C है भूदेव और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो सही आंसर है वो है आपका option number A Narsingh Dev. Joshimath का जो नरसिंह मंदिर है वो नरसिंह देव ने बनाया था, ये एक कत्यूरी राजा था।
अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड में राज करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति कौन थी? तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, कुणिंद वंश। उत्तराखंड में राज करने वाली जो राजनीतिक शक्ति थी प्रथम प्रथम वो थी आपकी कुणिंद वंश। कहते हैं कि उत्तराखंड पर शासन करने वाले प्रथम शासक कुणिंद वंश थी और ऐसी मान्यता है कि वे मौर्य साम्राज्य के अधीन भी थे। अगला एमसीक्यू है, कत्यूर राजवंश का अंतिम शासक कौन था? तो इसमें आपका ऑप्शन दिए हैं नरसिंह देव, ऑप्शन बी है भूदेव, ऑप्शन सी है ब्रह्मदेव और ऑप्शन डी है इष्टगण देव। तो इसका जो सही आंसर है वो है ब्रह्मदेव। कत्यूर राजवंश का अंतिम शासक ब्रह्मदेव था। ये कल के लेसन में भी पूछा गया था। होपफुली कि आपने कल वाली वीडियो भी देखी होगी। अब अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में शासन करने वाला पहला ऐतिहासिक शक्तिशाली राजवंश कौन था? तो ऑप्शन ए चंद वंश, ऑप्शन बी परमार वंश, ऑप्शन सी कुणिंद वंश, ऑप्शन डी kartikeypur या कत्यूरी राजवंश। तो अपने उत्तराखंड में कई ऐसे शक्तिशाली जो राजवंश आए, जैसे आप कह सकते हैं चंद वंश, परमार वंश, कुणिंद वंश, kartikeypur वंश या आप कह सकते हैं कत्यूरी वंश। तो इनमें जो सबसे ऐतिहासिक और पहला ऐतिहासिक शक्तिशाली राजवंश था वो कौन था? तो वो था आपका kartikeypur या आप कह सकते हैं कत्यूरी राजवंश। ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें सही आंसर आ जाएगा। अगला एमसीक्यू है, निम्बर देव वंश के संस्थापक निम्बर किस मत के अनुयायी थे? तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है शैव। निम्बर देव वंश के जो संस्थापक निम्बर शैव मत के अनुयायी थे। अगला एमसीक्यू है, राजतरंगिणी पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ऑप्शन नंबर बी इसमें आपका सही आंसर है कल्हण द्वारा। इनके बारे में मैंने कल कल वाली वीडियो में आपको एक्सप्लेन किया है, तो आप लोगों ने वो वाली वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है या आप चैनल पर विजिट करके उस वीडियो को देख सकते हैं। अगला एमसीक्यू है, किस अभिलेख से ज्ञात होता है कि राजा त्रिभुवन के समय बंगाल के पाल वंश के शासक धर्मपाल ने गढ़वाल पर आक्रमण किया था? तो ऑप्शन नंबर ए है नालंदा अभिलेख, ऑप्शन बी है कालसी अभिलेख, ऑप्शन सी है हाथी गुम्फा अभिलेख, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए नालंदा अभिलेख। नालंदा अभिलेख से ज्ञात होता है कि राजा त्रिभुवन के समय बंगाल के जो पाल वंश के शासक थे धर्मपाल, उन्होंने गढ़वाल पर आक्रमण किया था।
अगला एमसीक्यू है, पांडुकेश्वर ताम्रपत्र में किस शासक को कलिकंक पंख में मग्न धरती के उद्धार के लिए वराहावतार बताया गया है? तो ऑप्शन नंबर ए है इष्टगणदेव, ऑप्शन बी है बसंत देव, ऑप्शन सी है ललित सूरदेव और ऑप्शन डी है भूदेव। इसमें तो जो आपका सही आंसर है वो है option number C Lalit Surdev. Lalit Surdev देव आपका इसमें सही आंसर आ जाएगा। बाकी ये लास्ट में उत्तरमाला है, होपफुली कि आपके पास ये पीडीएफ होगी। और मैंने पहले भी बता दिया कि आप यदि पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं और हमारा जो व्हाट्सअप नंबर है वो है seven four zero nine two eight seven one five six, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है। और फर्स्ट कमेंट तथा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सअप ग्रुप की लिंक है, आप वहां जुड़ सकते हैं। फ्री नोट्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। हमारी तरफ से आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। अपना ध्यान रखिए, ख्याल रखिए और पढ़िए। Thank you for watching. Stay connected, stay blessed.